Good morning students. Today we are going to read the chapter eight मुस्कुराता चल। तो ये क्या है? एक पद्यांश है और मैं आपको इसका अर्थ समझाऊँगी कि इस पद्यांश में कवि हम सबको क्या बताना चाहता है। तो चलिए पढ़ते हैं। मुस्कुराता चल, मधुर बंसी बजाता चल, दीन दुखियों पर निरंतर सुख लुटाता चल। बाग में चिड़िया मिले तो हाथ से दाना खिला दे, गर कोयल गा रही हो एक स्वर अपना मिला दे। तो इस कविता के माध्यम से देखिए कि कवि हमें क्या बताना चाहता है कि हमेशा हमें अपनी ज़िंदगी में क्या करना चाहिए, मुस्कुराते रहना चाहिए और मधुर बंसी मतलब मीठी मीठी धुन में ही हमारे, हमें अपने जीवन को बिताना चाहिए। दीन दुखियों पर निरंतर सुख लुटाते मतलब जो मद, जिनको मदद की ज़रूरत है, जो दीन दुखी हैं, हमेशा उन पे हमको क्या करना चाहिए, उनकी मदद करनी चाहिए। बाग में चिड़िया मिले तो हाथ से दाना खिला। इस कवि के कहने का अर्थ है कि अगर कहीं हमें रास्ते में कोई भूखा मिल जाता है, चाहे वो चिड़िया हो, मनुष्य हो या कोई दीन दुखी हो, तो हमें उसे क्या करना चाहिए, उसकी मदद करनी चाहिए। गर कोयल गा रही हो एक स्वर अपना मिला। और अगर कहीं कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाता है कि जो खुश है, तो हमें उसके साथ अपनी खुशियों को भी क्या करना चाहिए, मिला लेना चाहिए, शेयर कर लेना चाहिए। गीत गाता चल, उदासी को हंसाता चल, मुस्कुराता चल, मधुर बंसी बजाता चल। रास्ते में हो अंधेरा प्यार से दीपक जला दे, यदि वहाँ कांटे बिछे हों फूलों की चादर चढ़ा दे। तो क्या कह रहे कवि हमें कि गीत गाता चल, मतलब गाना गाने को नहीं कह रहा है, वो कह रहे हैं कि जीवन में हमेशा उदासी को हंसाता चल, मतलब उदासी को भूल कर हमको हँसते खिलखिलाते हुए, खुश होते हुए अपने जीवन को जीना चाहिए और हमेशा मुस्कुराते हुए रहना चाहिए। रास्ते में हो अंधेरा, अर्थात अगर हमारे जीवन में किसी तरह की कोई परेशानी, कोई अंधेरा हो रहा है, किसी तरह की परिस्थिति आ रही है जो हमको बहुत तकलीफ दे रही है, तो भी हमको क्या करना चाहिए कि वहाँ उम्मीदों की, आशाओं की एक किरण जो हमको उम्मीद दे आगे बढ़ने के लिए, उसको दीपक के रूप में जलाना चाहिए और हमें आगे बढ़ना चाहिए। यदि वहाँ कांटे बिछे हों फूलों की चादर चढ़ा दे। अगर बहुत मुश्किल परिस्थिति आ रही है तो हमको क्या करना चाहिए, वहाँ पे खुशियों के फूलों की चादर वहाँ पे चढ़ा के और आगे बढ़ना चाहिए। रास्ते में पड़े पत्थर हो हटाता चल, मुस्कुराता चल, मधुर बंसी बजाता चल। अर्थात रास्ते में पड़ा है पत्थर मीन्स हमारे जीवन के डगर में कोई भी परिस्थिति आ रही, कोई भी बड़ा पहाड़ आ रहा है, कोई ऐसी परिस्थिति आ रही जिसको हम नहीं ठीक कर पा रहे हैं, तो भी हमको क्या करना चाहिए, उसे हटाने की कोशिश करना चाहिए, हटाते हटाते रहना चाहिए और हमेशा मुस्कुराते चलना चाहिए।
होंठ पर होंठ हो बोल मीठे, दुखी मन सुन मुस्कुराए। शत्रुओं के बीच में भी प्यार की गंगा बहाए। मतलब कवि क्या कहना चाहते हैं इस कविता के माध्यम से यहाँ पे हमको कि जब भी हमारे होंठ एक दूसरे से मिले तो हमेशा क्या हो, मीठे बोल निकलना चाहिए। ऐसे बोल जिसको सुनकर दुखी मन दुखी मन मतलब जो दुखी लोग हैं, तकलीफ़ में हैं, वो भी कैसे होने लगे, मुस्कुराने लगे, खुश हो जाएँ। और शत्रुओं के बीच में भी हमारे बोल इतने मीठे होने चाहिए कि शत्रु जो हमारे शत्रु है उसमें भी आ, क्या आ जाए, प्यार आ जाए हमारे लिए, वो भी खुश हो जाए हमारी बातों को सुनकर। गर जरूरी हो निडर लाठी घुमाता चल, मुस्कुराता चल, मधुर बंसी बजाता चल। गर जरूरी मतलब बहुत ज़रूरी हो, अगर किसी भी प्रकार से हमारी परिस्थिति ठीक नहीं हो रही हो तभी हमें वहाँ पे क्या करना चाहिए, अपनी शक्ति का प्रदर्शन करना चाहिए। और लाठी घुमाना मतलब तब जाके हमको अपनी ताकत वहाँ दिखानी चाहिए। और अगर ऐसा नहीं होता तो हमें हमेशा प्यार से ही हर परिस्थिति को क्या करना चाहिए, संभालना चाहिए और उसके आगे सबकी मदद करनी चाहिए ताकि वो भी उस परिस्थिति से निकल सके। और हमेशा जीवन में मुस्कुराते हुए ही चलना चाहिए। ओके, तो thank you.